नमस्कार दोस्तों, tiwary classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम अरस्तु के त्रासदी सिद्धांत को समझ लेंगे। पाश्चात्य काव्यशास्त्र में अरस्तु का जो टॉपिक है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनका जो दिया गया सिद्धांत है त्रासदी का सिद्धांत, यह भी बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए इसको समझ लेते हैं। अगर इस वीडियो का रूपरेखा का बात करें तो हम लोग जो समझेंगे इसमें वो है कि त्रासदी की परिभाषा, फिर समझेंगे त्रासदी के प्रमुख तत्वों का विश्लेषण और अंत में देखेंगे कि इस त्रासदी का महत्व क्या है। ठीक है, तो अगर सबसे पहले समझा जाए ये त्रासदी इसको कहते किसको हैं, है ना, तो जो वर्ड हम लोग इंग्लिश में जैसे बोलते हैं क्या, ट्रेजिडी, ठीक है, तो वही ट्रेजिडी है जिसको हिंदी में क्या बोल सकते हैं, त्रासदी बोल सकते हैं। ठीक है, जिसमें क्या है, शोक का भाव है, करुणा का भाव है। ठीक है, क्या होता है, अरस्तु ने क्या बताया कि त्रासदी के द्वारा भी हमारे मन के विकारों को दूर किया जा सकता है या मन का शुद्धिकरण किया जा सकता है या मन का विरेचन किया जा सकता है। जैसे कि अगर सामान्यतः बताया जाए, देखा जाए कि एक बाघ दूसरे बाघ से लड़ रहा है और हम उसके सामने हैं तो हम बहुत भयभीत होते हैं। लेकिन यही अगर हम क्या करते हैं, कोई पर्दा में देखते हैं, अर्थात इसको मोबाइल स्क्रीन में देखते हैं या कहीं देखते हैं, तो दो बाघों का लड़ाई हो सकता है हमें ये ज़्यादा ख़राब नहीं भी लगे। ठीक है, वैसे ही अगर कोई मूवी का बात करें तो बहुत सारा ऐसा मूवी होता है जो ना दुखांत होता है या ना जिसमें क्या होता है दुख का सीन होता है, उसको देख देख के हम लोग रोने भी लगते हैं, आँख से आंसू भी निकल आता है, लेकिन इसके बाद भी हम लोग देखना नहीं छोड़ते हैं। इसका क्या मतलब है कि उस दुख में भी हमें आनंद की प्राप्ति होती है। ये भी आप सुने हैं कि रोने से मन हल्का होता है, अर्थात क्या है, जो मन का जो विकृत भाव आ गया था उसका क्या होता है, विरेचन होता है, अर्थात उसका शुद्धिकरण हो जाता है। तो अरस्तु ने इस बात को काफ़ी जोर दिया और यही सबको आधार बनाकर उसने जो ये त्रासदी का सिद्धांत है वो दिया। ठीक है, लेकिन कुछ बातों को ध्यान रखना पड़ता है। जैसे त्रासदी के लिए अगर कोई नाटक बन रहा है तो नाटक इस तरह से होना चाहिए, उसका जो चरित्र चित्रण है इस तरह से होना चाहिए, उसका कथानक इस तरह से होना चाहिए कि मनुष्य के अंदर उसमें एक फीलिंग आए, है ना, वो ट्रेजिडी वाला एक फीलिंग आए, त्रासदी वाला एक फीलिंग आए, ठीक है, तभी जाके क्या होगा, इसका सफल निष्पादन हो पाएगा। ठीक है, तो देखते हैं अरस्तु क्या कहते हैं। तो अरस्तु ने काव्य की रचना, संरचना और प्रभाव काव्य की रचना, संरचना और प्रभाव तीनों पक्षों पर विचार किया है, किंतु जितना विचार उन्होंने त्रासदी की संरचना पर किया उतना किसी अन्य विषय पर नहीं। पश्चिम में त्रासदी का सर्वप्रथम विवेचन यूनान में ही हुआ, क्योंकि वहीं इसका सर्वप्रथम सर्वांगीण विकास हुआ। अरस्तु से पूर्व प्लेटो ने भी त्रासदी पर अपने विचार प्रकट किए थे। आप जानते हैं कि अरस्तु का ही गुरु का नाम था प्लेटो, है ना, तो उन्होंने भी इस पर विचार व्यक्त किए थे, परंतु अरस्तु ने ही सबसे पहले त्रासदी का गंभीर विवेचन किया। प्लेटो ने काव्य का वर्गीकरण करते हुए त्रासदी और कामदी दोनों के संबंध में अपने मंतव्य प्रस्तुत किए हैं। इनके अनुसार त्रासदी महाकाव्य से निम्न कोटि का माना जाना चाहिए। ठीक है, अर्थात क्या है, जो प्लेटो थे वे ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिए नहीं त्रासदी को। उनके अनुसार जो महाकाव्य है वही श्रेष्ठ है और ये जो ट्रेजिडी वाला काव्य है ये उससे थोड़ा सा निम्न कोटि का है, ये माना था प्लेटो ने। लेकिन अरस्तु जब इस पर विचार रखे तो अरस्तु ने इसको ही सर्वप्रमुख स्थान दिया। ठीक है, परंतु अरस्तु के विचार इस संबंध में कुछ भिन्न होने के कारण उन्होंने अपने गुरु प्लेटो के त्रासदी सिद्धांत का खंडन कर अपने त्रासदी सिद्धांत की स्थापना की। अरस्तु ने त्रासदी को किसी गंभीर, स्वतः पूर्ण, निश्चित आयाम से युक्त कार्य की अनुकृति माना है। ठीक है, यहाँ पे क्या है, हम लोग त्रासदी का परिभाषा देख रहे हैं। ठीक है, तो क्या माना है कि त्रासदी किसी गंभीर, स्वतः पूर्ण, जो अपने आप में पूर्ण है, एक निश्चित आयाम से युक्त कार्य की अनुकृति है। ठीक है, यह समाख्यान रूप में न होकर कार्य व्यापार रूप में होती है। इसका माध्यम नाटक के विभिन्न भागों में तदनुरूप प्रयुक्त सभी प्रकार के आभरणों से अलंकृत भाषा होती है। उसमें करुणा तथा त्रास के उद्रेक के द्वारा इन मनोविकारों का उचित विरेचन किया जाता है। ठीक है, विरेचन करना माने शुद्धिकरण करना। ठीक है, तो जो मनोविकार आ जाता है तो ये करुणा और त्रास के द्वारा उसका विरेचन किया जा सकता है। ठीक है, यही ट्रेजिडी का या फिर यही त्रासदी सिद्धांत का इंपॉर्टेंस है। ठीक है, इस तरह से अरस्तु ने केवल गंभीर कार्य की अनुकृति को ही त्रासदी का विषय माना है, है ना। सामान्यतः कोई अगर मूवी को आप देख रहे हैं तो आप में तब तक करुणा या दुख का भावना नहीं आएगा जब तक कोई गंभीर विषय में बात ना हो, है ना। या फिर क्या है, जो आपके लिए क्या है, जो प्रिय चरित्र है, मानिए नायक है या नायिका है ना, उसको कुछ दुख होता है, उसको कोई चोट लगता है, उसका कुछ दिक्कत होता है, तो हमें भी क्या होता है, वो सम अनुभूति होने लगता है ना। लेकिन वही अगर क्या है, मानिए उसी का कोई एक खलनायक है, विलेन है, अगर उसको चोट लग जाता है, वो गिर जाता है, तो हम, हमको क्या नहीं लगता है, कोई दुख नहीं लगता है। अर्थात क्या है कि इसके लिए कथानक सही होना ज़रूरी है, चरित्र परफेक्ट होना ज़रूरी है, तभी हमारे मन में ये भावना आएगा, है ना। तो वही बताया जा रहा है कि गंभीर कार्य की अनुकृति को ही त्रासदी का विषय माना है। गंभीर से उनका तात्पर्य उस कार्य से है जो महत्वपूर्ण हो, जो त्रासदी के गौरव के अनुकूल हो। उनके अनुसार त्रासदी का कार्य अपने आप में होना चाहिए, पर आज इस पूर्णता के मत को अमान्य ठहरा दिया गया है, ठीक है। माने बाद के जो विचारक है उन्होंने ये पूर्णता बात को हटाया है कि नहीं, पूर्णता ये नहीं भी हो सकता है, ठीक है। अरस्तु ने कलात्मक भाषा और शैली को, को त्रासदी के लिए आवश्यक बताया है। अरस्तु ने त्रासदी के छह अनिवार्य अंग स्वीकार किए हैं, ठीक है। उनके अनुसार ये त्रासदी ये होने के लिए छह मुख्य अंग है, इसका छह मुख्य बातें हैं। पहला कथानक, ठीक है, ये कथानक सही होना चाहिए। चरित्र या चरित्र चित्रण सही होना चाहिए, पदविन्यास सही होना चाहिए, विचार भी उसी तरह का होना चाहिए, दृश्य विधान, ठीक है, ये सही होना चाहिए, और गीत ये भी क्या करता है, हमारे ये त्रासदी का भावना को बढ़ाता है, ठीक है। इसमें से कथानक, चरित्र और विचार अनुकरण के विषय हैं तथा दृश्य विधान अनुकरण की पद्धति है और पदविन्यास और गीत अनुकरण के माध्यम है, ठीक है। एक एक करके सबको समझ लेंगे, ठीक है। तो पहला जो अंग है वो है कथानक, ठीक है। तो ये टॉपिक क्या है ना, ऐसे भी बहुत इंपॉर्टेंट है, काहे कि डायरेक्ट कथानक से ही प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। कथानक को ही विस्तार से उसके बारे में ही पूछा जाता है, तो हम लोग कथानक को थोड़ा सा डिटेल में समझेंगे, ठीक है। इन छह तत्वों में सबसे अधिक महत्व अरस्तु ने कथानक को दिया है, ठीक है। कथानक यानी कथा वस्तु है ना, वो नाटक या कोई काव्य उसका जो फैक्ट है, है ना, उसी को कथानक कहते हैं, है ना। तो वे कथा वस्तु को त्रासदी का सबसे महत्वपूर्ण अंग त्रासदी की आत्मा मानते हैं। कथानक को अरस्तु सर्वोपरि महत्व देते थे। इसका प्रमाण यह है कि उन्होंने जितने विस्तार से कथानक के विविध पक्षों पर विचार किया है उतना किसी और तत्वों पर नहीं, ठीक है। अर्थात अरस्तु भी क्या है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस इसी को दिए थे, ठीक है।
उन्होंने कथानक पर आधार, विस्तार, संरचना, भेद, वस्तु विधान सभी दृष्टियों से विचार किया है। त्रासदी के कथानक के कथानक के बारे में अरस्तु ने तीन मुख्य स्रोत स्वीकार किए हैं। एक हो गया दंत कथाएं, कल्पना और इतिहास। ठीक है, दंत कथाएं अर्थात जो सुनी सुनी बात है ना, पुराने समय का जो बात है जिसको हम लोग सुनते आ रहे हैं ना, तो दंत कथा मूलक साहित्य को वे सर्वोत्तम मानते थे। ठीक है, कथा वस्तु के मूल गुण अरस्तु के अनुसार, ठीक है, माने अब क्या देखेंगे हम लोग, कथा वस्तु के जो मूल गुण है, हाँ, तो अरस्तु के अनुसार त्रासदी की कथा वस्तु के छह गुण होने चाहिए। ठीक है, एकान्विति, इसको अन्विति भी कहते हैं, पूर्णता, संभाव्यता, सहज विकास, कौतूहल और साधारणीकरण। ठीक है, एकान्विति या अन्विति, ठीक है, ये क्या है? तो कथा वस्तु की संरचनात्मक विशेषताओं में अरस्तु ने एकान्विति पर विशेष बल दिया है। एकान्विति से उनका तात्पर्य था कि कार्य व्यापार में एकता अर्थात कथानक में विविध प्रसंगों की अनिवार्यता। इसमें ऐसी घटनाएं होनी चाहिए जिनमें परस्पर आवश्यक और संभाव्य संबंध हो, माने जो आपस में इंटरकनेक्टेड हो, है ना, तथा कार्य व्यापार उसका केंद्र बिंदु हो, है ना। अर्थात प्रासंगिक कथाएं भी चले, माने मूल कथा के साथ साथ प्रासंगिक कथाएं अगर चले भी, लेकिन वो प्रासंगिक कथाएं भी मूल कथाओं से जुड़ी होनी चाहिए, तभी ये त्रासदी का भाव आएगा। अब दूसरा पॉइंट है क्या, पूर्णता। ठीक है, तो पूर्ण कथानक से उनका तात्पर्य था कि समूची क्रम योजना के अनुरूप आदि, मध्य और अवसान से युक्त कार्य व्यापार। उनका तात्पर्य कथानक के विभिन्न प्रसंगों में अपेक्षित कार्य कारण संबंध से था। इस प्रकार पूर्णता का अभिप्राय है जिज्ञासा की क्रमिक पूर्ति की अनिवार्य व्यवस्था। ठीक है, ये होनी चाहिए। अगला पॉइंट का बात करें तो संभाव्यता, इसका अभिप्राय यह है कि जो घटित हो चुका है सिर्फ वही पर्याप्त नहीं है, अपितु जो घटित हो सकता है वो भी काम्य है। ठीक है, माने संभाव्य माने जो भविष्य में जिसकी संभावना है, इसमें असंभाव्य घटनाएं नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अर्थात कुछ भी बोल दें, कुछ भी असंभव घटनाएं बोल दें तो लोगों के मन में ये त्रासदी का भावना नहीं आएगा, ट्रेजिडी का भावना नहीं आएगा। ठीक है, माने ऐसा बोला जाए जो संभव है, माने हो सकता है। ठीक है, क्योंकि उन्हें मानव मन ग्रहण नहीं कर सकता। कौन सी बातें? जो असंभव्य बातें हैं ना, ठीक है। सहज विकास, सहज विकास से उनका अभिप्राय विभिन्न घटनाओं में सहज कार्य कारण संबंध से था। साथ ही वह यह भी आवश्यक मानते थे कि नाटक के विभिन्न अंग, संवृत्ति, स्थिति विपर्यय और अभिज्ञान आदि कथानक से ही सहज ही अद्भुत हो। ठीक है, तो ये सब परिस्थितियां हैं, ये होनी चाहिए, तभी क्या हो सकता है, सहज विकास संभव है कथानक का। ठीक है, करुणा तथा त्रास की योजना, ठीक है, यह भी कथानक का एक प्रमुख गुण है। ठीक है, जो भी अंश इन भावों को उद्बुद्ध करता है वही त्रासदी का सबसे प्रमुख अंग होता है। ठीक है, अरस्तु के अनुसार कथानक दो प्रकार के होते हैं, सरल और जटिल। ठीक है, उसकी प्रकृति का निर्णय कार्य के आधार पर होता है। ठीक है, तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है कि सरल कथानक और जटिल कथानक। तो सरल कथानक एक सूत्री होता है, ठीक है, अर्थात इसमें सिर्फ मूल कथाएं ही चलती है ना, जो साइड साइड में जुड़ने वाला जो प्रासंगिक कथाएं हैं वो ज़्यादा नहीं होती है। ठीक है, और इसमें कथा महान त्रुटि, स्थिति विपर्यय तथा अभिज्ञान जैसे किसी बड़ी उथल पुथल के बिना ही अपनी परिणति तक पहुंच जाती है। ठीक है, अर्थात ये एकदम सीधे एक मूल कथा को लेकर ही चलता है, ये सरल कथानक है। और जटिल कथानक का अगर बात करें तो इसमें मुख्य कथा के साथ साथ प्रासंगिक कथाएं भी चलती है और घटनाक्रम में अनेक आकस्मिक अप्रत्याशित स्थितियां तथा मोड़ आते हैं। ऐसे कथानक में स्थिति विपर्यय तथा अभिज्ञान की योजना के माध्यम से नायक के जीवन की विडंबनाओं तथा उसके भाग्य परिवर्तन को दर्शाया जाता है। ठीक है, अब कथानक के आयाम को देख लेंगे। ठीक है, आयाम अर्थात क्या बोल सकते हैं कि रेंज है ना, कि कितना बड़ा होना चाहिए या कितना छोटा होना चाहिए। ठीक है, तो स्पष्ट है कि अगर ज़्यादा विस्तार दे दिया जाए तो भी अच्छा नहीं होगा, बहुत ज़्यादा संक्षिप्त हो जिसमें सारी बात बातों को समेटा ही नहीं जा सके तो भी अच्छा नहीं होगा। ठीक है, तो कथानक ऐसा होना चाहिए जो बहुत विस्तृत भी ना हो और बहुत छोटा भी ना हो ना, मीडियम टाइप का हो तो वो ही सही है। ठीक है, तो अरस्तु मानते हैं कि दर्शक पर त्रासदी के समुचित प्रभाव के लिए उसका एक सुनिश्चित आयाम होना जरूरी है। बहुत विस्तृत हुआ तो दर्शक उसे समुचित रूप से आत्मसात नहीं कर पाएगा और यदि वो सूक्ष्म हुआ तो दर्शक कथानक को ठीक से समझ ही नहीं पाएगा। ठीक है, इसलिए उसका आधार इतना होना चाहिए जिससे दृष्टि एक साथ समग्र रूप से ग्रहण कर सके और उसे स्मरण रखना आसान हो।
उसमें इतना अवकाश होना चाहिए कि उसमें घटनाओं का चक्र एक बार में पूरी तरह घूम सके और पात्रों के जीवन की दुर्भाग्य या सौभाग्यमय परिणति को दिखलाई जा सके। ठीक है, अर्थात मीडियम साइज का होना चाहिए। ठीक, तो ये पहला अंग था कथानक। कथानक के बारे में थोड़ा सा डिटेल से चर्चा किया गया क्योंकि कथानक से सीधे प्रश्न भी पूछा जाता है। अब बाकी जो अंग सब है ये बहुत छोटा-छोटा है, ठीक है, अगला दो मिनट में ये वीडियो भी खत्म हो जाने का उम्मीद है। ठीक है, तो अब देख लेते हैं चरित्र चित्रण। ठीक है, तो महत्व क्रम में अरस्तु ने कथानक के बाद दूसरा स्थान चरित्र चित्रण को देते हैं। चरित्र चित्रण का मूल आधार उन्होंने पात्रों के चरित्र को स्वीकार किया है। अरस्तु ने चरित्र चित्रण के छह आधारभूत सिद्धांत स्वीकार किए हैं। रचना के चरित्र चित्रण के लिए इन छह बातों को ध्यान में रखना रचनाकार के लिए आवश्यक है। तो पहला हो गया भद्रता, औचित्य, जीवन के अनुकूल एकरूपता, संभाव्यता, सच्चाई और आदर्श। ठीक है, तो ये गुण चरित्र में होना चाहिए, तभी क्या हो सकता है, ये त्रासदी का गुण आ सकता है। ठीक है, तो कैसा होना चाहिए, तो चरित्र भद्र होना चाहिए। ठीक है, और उसके माध्यम से नैतिक उद्देश्य की अभिव्यक्ति होनी चाहिए। पहला बात हो गया। दूसरा, जो कैरेक्टर्स हैं यानी चरित्र है, तो उसके अंकन में औचित्य तथा एकरूपता का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। ठीक है, वैसे ही चरित्रों में स्वाभाविकता तथा संभाव्यता भी होनी चाहिए। वैसे ही चरित्रों में आए परिवर्तन उसकी मूल प्रकृति के अनुरूप तथा स्वाभाविक होनी चाहिए। वैसे ही अगर नायक का बात करें तो त्रासदी का जो नायक है अर्थात जो हीरो है, ठीक है, उसका क्या होना चाहिए, वो अत्यंत महान या परम दुष्ट ना होकर, माने ना तो बहुत महान हो ना ही बहुत दुष्ट हो, तो कैसा हो, सामान्य मानव जैसा होना चाहिए, जिसके चरित्र में अच्छाइयों के साथ कुछ कमजोरियां भी होती है, किंतु मूल रूप से उसे सज्जन ही होना चाहिए। ठीक है, तो इस तरह का नायक हो तो ही त्रासदी का गुण सामने दिखाई देता है। अगर तीसरा अंग का बात करें तो वो है विचार। ठीक है, तो अरस्तु ने विचार के अंतर्गत बुद्धि तत्व और भाव तत्व, ठीक है, दोनों को प्रधानता दी है। तो विचार के अंतर्गत एक बुद्धि तत्व और एक भाव तत्व। ठीक है, तो बुद्धि तत्वों के द्वारा प्रमाण तथा तर्क के द्वारा किसी वस्तु के होने या न होने को सिद्ध किया जाता है। वही भाव के स्तर पर ये करुणा, त्रास, क्रोध आदि की व्यंजना करता है।
वैसे ही अगर पद विन्यास का बात करें, है ना, पद विन्यास मतलब क्या है, जो कथानक को लिखा गया है तो उसका अरेंजमेंट कैसा है, है, किस तरह से किस तरह के पदों में लिखा गया है। जैसे रामचरितमानस का बात अगर करें तो तुलसीदास क्या है, उसको दोहा चौपाई के फॉर्म में इस तरह से विन्यास करके लिखे हैं ना कि उसमें क्या होता है, जो गीतात्मक भावना है वो भी आता है और साथ ही भी उसको जो पढ़ता है उसमें एकदम रम जाता है ना। तो क्या होता है कि पद विन्यास सही से होना चाहिए। तो अरस्तु ने, ठीक है, इसके बारे में कहा है क्या कि शब्दार्थमय अभिव्यक्ति कैसा होना चाहिए पद विन्यास, तो शब्दार्थमय अभिव्यक्ति माने शब्द हो उसका सही अर्थ हो, इस तरह से अभिव्यक्ति होना चाहिए। उन्होंने त्रासदी का माध्यम अलंकृत भाषा को माना, अलंकृत भाषा, ठीक है, अर्थात ऐसा भाषा जो क्या है ज़्यादा अच्छा लगे, है ना। अलंकृत की व्याख्या करते हुए उन्होंने स्पष्ट किया कि अलंकृत भाषा से मेरा अभिप्राय ऐसी भाषा से है जिसमें लय, सामंजस्य और गीत का समावेश होता है, ऐसी भाषा होनी चाहिए। वही अगर दृश्य विधान का बात करें तो दृश्य विधान का अर्थ है रंगमंच के साधनों का प्रयोग, ठीक है। जैसे नाटक उटक होता था, इसको तो क्या है कि मंच पे खेला जाता है ना, तो जो विभिन्न साधन का प्रयोग, अरस्तु मानते थे कि इन साधनों के कुशल प्रयोग से त्रासदी के प्रभाव को सघन करने में सहायता मिलती है, ठीक है, परंतु इससे उन्होंने त्रासदी का अनिवार्य अंग नहीं माना है, ठीक है। अर्थात ये जो दृश्य विधान है ये इम्पोर्टेंट तो है लेकिन अनिवार्य नहीं है, ठीक है। ये हो तो अच्छा है। जैसे मानिए कोई आप नाटक देख रहे हैं, है ना, तो उसमें क्या है, कोई मानिए दुखद सीन आ रहा है, ठीक है, तो उस दुखद सीन के साथ साथ क्या हो रहा है, मानिए जो म्यूजिक आ रहा है तो म्यूजिक भी क्या है वैसे ही थोड़ा सा दुख भरा है ना, वहाँ पे जो वहाँ का जो लाइटिंग है तो लाइटिंग भी मानो उसी टाइप का लाइट दिया जा रहा है, तो क्या हो जाएगा, उसका जो प्रभाव है उसको और बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो यही कहना है अरस्तु का, लेकिन उसको अनिवार्य नहीं माना गया है। वैसे ही अगर लास्ट अंग का बात करें तो वो है गीत। आप जानते हैं गीत हमारे दिलों को सबसे अधिक छू जाता है, है ना। तो अगर उस टाइप का करुण गीत हो, करुणा से भरे गीत हो, तो ये हमारे मन के दुखों को जगा सकता है, ठीक है। और जब मन का दुख जगेगा, ठीक है, तो ही क्या होगा, हमारे जो मनोविकार है उसका शुद्धिकरण हो सकेगा, उसका विरेचन हो सकेगा, है ना, जो मेन मोटो है, ठीक है। तो अरस्तु ने गीत को भी त्रासदी का अभिन्न अंग माना है, जबकि उसका स्वतंत्र प्रयोग वृंदगान के अंतर्गत होता है। वे मानते थे कि नाटक में वृंदगान का महत्व किसी पात्र से कम नहीं है।
वे नाटक में आनंद तथा गंभीरता की वृद्धि करता है और उसके प्रभाव की भी वृद्धि करता है। ठीक है, तो इस तरह से त्रासदी का जो छह अंग है ये ऐसे ही हो गया। ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे प्रश्न आते रहता है। ठीक है, तो ये हो गया आज का वीडियो। अगले वीडियो में हम लोग अरस्तु का जो विरेचन सिद्धांत है उस पर चर्चा करेंगे। ठीक है, इस वीडियो में मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।